आज सुबह उगते हुए सूर्य को अर्घ्य देकर चार दिवसीय इस महापर्व का समापन हो गया है। छठ पूजा के बाद मौसम का रुख बदलने वाला है। कुहासा और सर्दी में बढ़ोतरी होने वाली है। अब असली मायने में ठंडी की शुरुआत होने वाली है। पटना स्थित मौसम विज्ञान केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक के अनुसार अगले पाँच दिनों के दौरान मौसम में बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। तापमान में गिरावट दर्ज की जाएगी, साथ ही धुंध की जगह कुहासा में वृद्धि होगी। मौसम विज्ञान केंद्र से प्राप्त जानकारी के मुताबिक आज से मौसम का मिजाज बदलने वाला है। पछुआ और उत्तर पछुआ हवा का प्रवाह सतह से पाँच दशमलव आठ किलोमीटर ऊपर तक बना हुआ है। इसकी वजह से राज्य के अधिकांश हिस्सों में सुबह के समय कोहरा देखने को मिलेगा। साथ ही अगले पाँच दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री की गिरावट देखी जा सकती है। आज राज्य का अधिकतम तापमान 30 से 32 डिग्री सेल्सियस, वहीं दक्षिण पश्चिम और दक्षिण मध्य भागों का अधिकतम तापमान 28 से 30 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने की संभावना है। सभी जिलों का न्यूनतम तापमान 16 से 18 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने की संभावना है। आने वाले दिनों में तापमान 14 डिग्री सेल्सियस तक जा सकती है। इसके साथ ही पटना, गया, भागलपुर, पूर्णिया, बांका, कटिहार, अररिया, किशनगंज और मधेपुरा में आंशिक बादल देखने को मिलेगा। वहीं बाकी जिलों में आसमान बिल्कुल साफ रहेगा। पिछले 24 घंटों के दौरान राज्य का अधिकतम तापमान 33 डिग्री सेल्सियस मोतिहारी में दर्ज किया गया, तो वहीं न्यूनतम तापमान 15.7 डिग्री सेल्सियस बांका में दर्ज हुआ। राज्य का औसत अधिकतम तापमान 30.8 डिग्री सेल्सियस और औसत न्यूनतम तापमान 18 डिग्री सेल्सियस दर्ज हुआ। सुबह के समय पटना, पूर्णिया, गया, भागलपुर, वाल्मीकिनगर समेत अन्य स्थानों पर धुंध छाया रहा। वहीं राजधानी पटना की यदि हम बात करें तो बीते रविवार को अधिकतम तापमान 25 डिग्री सेल्सियस और 18.8 डिग्री सेल्सियस दर्ज हुआ। अधिकतम तापमान में 7 डिग्री सेल्सियस की गिरावट दर्ज हुई। गया, भागलपुर, पूर्णिया का अधिकतम तापमान 25 डिग्री सेल्सियस से 27 डिग्री सेल्सियस के बीच दर्ज हुआ। वहीं वाल्मीकि नगर का अधिकतम तापमान 22.4 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। एक बार फिर से बता दें कि आज सुबह उगते हुए सूर्य को अर्घ्य देकर चार दिवसीय महापर्व यानी कि छठ पूजा का समापन हो गया। छठ पूजा के बाद मौसम का रुख बदलने वाला है। कुहासा और सर्दी में बढ़ोतरी होने वाली है। अब असली मायने में ठंडी की शुरुआत होने वाली है। पटना स्थित मौसम विज्ञान केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉक्टर आशीष कुमार के अनुसार अगले पाँच दिनों के दौरान मौसम में बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। तापमान में गिरावट दर्ज की जाएगी, साथ ही धुंध की जगह कुहासा में भी वृद्धि होगी।
मौसम विज्ञान केंद्र से प्राप्त जानकारी के मुताबिक आज से मौसम का मिजाज बदलने वाला है। पछुआ और उत्तर पछुआ हवा का प्रवाह सतह से पाँच दशमलव आठ किलोमीटर ऊपर तक बना हुआ है। इसकी वजह से राज्य के अधिकांश हिस्सों में सुबह के समय कोहरा देखने को मिलेगा। साथ ही अगले पाँच दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री की गिरावट देखी जा सकती है।